हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, Indian Polity के नाइन्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम क्या क्या कवर करने वाले हैं पहले वो देखते हैं। देखो, आज के लेक्चर में हम आर्टिकल 33, 34 और इवन यहाँ तक कि आर्टिकल 51 तक हम इन चीज़ों को कवर आउट करेंगे। अगर टाइम रहा तो और भी आगे है उनको कंटिन्यू करेंगे। देखो, फंडामेंटल राइट हमने डिस्कस कर लिए थे कि फंडामेंटल राइट है वो हमें स्टेट के अगेंस्ट दिए गए हैं, स्टेट के ऊपर लिमिट लगाते हैं कि स्टेट ये ये नहीं कर सकता, और कहीं ना कहीं जो ह्यूमन है आप बोल सकते हो कि इंसान हमें एक पावर देते हैं कि अगर भाई कोई भी आपका राइट वॉलेट होता है तो आप इसके अगेंस्ट, स्टेट के अगेंस्ट है वो आप मतलब कोर्ट है जा सकते हो, हाई कोर्ट भी जा सकते हो, सुप्रीम कोर्ट, दोनों जगह आप जा सकते हो, ऐसा सीन है। अब बात ऐसी है कि देखो जो फंडामेंटल राइट है ना उनके लेके कुछ ना कुछ लिमिट भी लगाई गई है कुछ कुछ चीज़ों को। जैसे देखो बात यह है, कोई इंसान आर्मी में है, अब आप अगर वो इंसान आर्मी में है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोई भी आर्मी की सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन हो वो पब्लिक डोमेन में ला के रख दें, मतलब कहीं ना कहीं उसका थोड़ा बहुत फंडामेंटल राइट वॉलेट तो हुआ ना, या उस पर लिमिट लगी है। तो इस तरीके की लिमिटेशन है वो हमारे देश की संप्रभुता, अखंडता या बाल सकते हो कि सोवरेनिटी को बनाए रखने के लिए जो है वो की गई है। अब जैसे मान लो कि आप बोल दो कि राइट टू फ्रीडम है, कोई भी इंसान कहीं भी घूम सकता है, ठीक है, बट आप किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी में जाके नहीं घूम सकते। या फिर हम बात करें कि आप घूमने के बाद जैसे मान लो कि आपका ऑफिस टाइम है, आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो और आपके ऑफिस टाइम में आप बोलते हो नहीं भाई साहब मैं तो घूमने जाऊंगा क्योंकि राइट टू फ्रीडम मेरा मेरा राइट टू फ्रीडम है, ट्रेवलिंग है, सारे मेरे राइट हैं, तो मैं कैसे भी कहीं भी जाऊँ, बट ये चीज़ वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है। सीधी सीधी बात यह है, जैसे कि एक सेकेंड खाली भेज लेते हैं, हाँ, लोक व्यवस्था हुई, इसके साथ पुलिस हुई, जो प्रशासन हुआ हमारा, या फिर जो सीबीआई हुई, या फिर और भी तरह की जो आईबी हुई, मतलब इंटेलिजेंस ब्यूरो हुआ, या फिर इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट हुआ, जो दूरदर्शन हुआ, मतलब काफ़ी जो इम्पोर्टेंट सेंसिटिव डिपार्टमेंट होते हैं उनकी आप न्यूज़ को इधर उधर नहीं कर सकते, उनके लिए आपकी थोड़ी बहुत फंडामेंटल राइट है, उनको लिमिट है, वो क्या गया है। ये ध्यान रखना, सारे फंडामेंटल राइट वॉलेट नहीं हो रहे हैं यहाँ पे, उनको कुछ को लिमिट है वो लगाया गया है ताकि देश की, जैसे मैंने आपको बताया, वैल्यू है वो बनी रह सके। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में आता है आर्टिकल 34। आर्टिकल 34 यह कहता है कि भाई साहब जिस भी एरिया में आर्मी का रूल है, या हम बात करें सैन्य शासन लागू है ना, उस क्षेत्र में जो भी लोग रहते हैं ना वहाँ के फंडामेंटल राइट को सीमित कर दिया जाता है, मतलब उन पे लिमिट लगा दी जाती है कि वो इस ज़्यादा काम नहीं कर सकते। जैसे कि आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट में मेनली पहले एस्पा काफ़ी ज़्यादा लगाता था, A F S P, AFSPA का मतलब था यहाँ पे armed force special power act.
अफस्पा में क्या होता था कि वहाँ के लोगों के फंडामेंटल राइट को मतलब लिमिट कर दी जाती थी कि इससे ज़्यादा लोग कहीं घूमने नहीं जा सकते, वो हथियार वगैरह ये नहीं रख सकते, कहीं ना कहीं मतलब उनके थोड़े बहुत फंडामेंटल राइट हैं उन पर लिमिट है वो रहती थी। तो ये एक्चुअली आर्टिकल 34 में है और ये मौलिक अधिकारों को मतलब लिमिट है, लिमिटेशन में रखता है। इसके बाद में आता है हमारा आर्टिकल 35। आर्टिकल 35 ये कह रहे हैं कि जो मतलब फंडामेंटल राइट थे हमारे संविधान के जो भाग तीन में है ना, इसमें से कुछ उपबंध हैं, जैसे कि एक तो था आर्टिकल सो आर्टिकल 16 में थर्ड पार्ट और इसी के साथ ही आर्टिकल 32 में थर्ड पॉइंट। आर्टिकल 16 में थर्ड क्या है, वो ये कहता है कि आवास संबंधी कोई भी कानून है ना, वो केवल और केवल संसद बना सकती है। हमने डिस्कस भी किया था कि कहीं भी किसी के लिए आवास वगैरह हो, रहने वहने की जो भी रिलेटेड कानून बनाने हो, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे देश में पार्लियामेंट ही बना सकती है, ना कि स्टेट गवर्नमेंट। तो बस इसी तरीके की ये आर्टिकल जो 35 है वो ये कहता है कि संविधान के जो कुछ उपबंध है ना, जैसे कि आर्टिकल 16 में तीसरा पार्ट हुआ या फिर आर्टिकल 32 में तीसरा पार्ट हुआ, इस संबंध में अगर कोई भी कानून बनाना हो तो वो शक्ति केवल और केवल पार्लियामेंट के पास ही होगी, ये आर्टिकल 35 कहता है। अब देखो यहाँ पे बात आती है, केस आते हैं, तो हम दोनों केस को अच्छे से समझ लेते हैं। एक साइड तो हम केस को डिस्कस करेंगे गोलकनाथ वर्सेज पंजाब स्टेट, ये हुआ था 1967 में, और एक साइड हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे केशवानंद भारती केस। बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों, आपको उनका सारांश है वो जरूर पता होना चाहिए। केशवानंद भारती ये कहाँ का था? केरला का था। केरल मतलब केशवानंद भारती वर्सेज केरल, ये हुआ था 1973 में। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों में कुछ कुछ बातें हैं वो कॉमन भी आप बोल सकते हो और कुछ कुछ बातें अगेंस्ट भी हैं, तो वो हम देखते हैं क्या क्या सारा सीन है। देखो जो 1967 में गोलकनाथ वर्सेज पंजाब केस था ना, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हम बात करें जुडिशरी ने क्या माना कि जो आर्टिकल 368 जिसके तहत हम संविधान में अमेंडमेंट या चेंज करते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई साहब आप जो आर्टिकल 368 है ना, इसको ले मतलब इसकी हेल्प से आप संविधान के भाग तीन, यानी सीधी सी बात कहूँ तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ की हेल्प से आप जो फंडामेंटल राइट है ना, इनमें कोई संशोधन नहीं कर सकते, मतलब ये आपको पावर नहीं दी गई है। सीधी से कहने का मतलब क्या है, आर्टिकल 368 की हेल्प से, 368 की हेल्प से आप फंडामेंटल राइट हैं उनमें संशोधन नहीं कर सकते, ये पावर आपको नहीं प्रोवाइड करवा रही। ये बात कही गोलकनाथ वर्सेज मतलब पंजाब केस में, ठीक है। अब केशवानंद भारती केस में क्या है वो भी हम यहाँ पे साथ साथ देखते हैं। केशवानंद भारती केस हुआ था 1973, मतलब गोलकनाथ के बाद। इस केस में हम बात करें जुडिशरी ने ये माना कि देखो भाई साहब, आप आर्टिकल 368 है ना, इसके तहत फंडामेंटल राइट को मतलब इनमें अमेंडमेंट या संशोधन तो कर सकते हो, बट लेकिन और लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपका जो एक तो काम है ना वो अकॉर्डिंग मतलब अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, कहीं भी आप कोई भी चीज़ का मिसयूज नहीं कर सकते। और इसी के साथ एक बात आई कि जो आधारभूत यानी कि जो संविधान की मेन स्ट्रक्चर है ना, यह हम बात करें जो फंडामेंटल राइट का मेन ढांचा है कि फंडामेंटल राइट हमें पावर देते हैं कि स्टेट हमारे ऊपर लिमिट ना लगे, वो चीज़ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। सीधी सी बात हम बात करें तो यहाँ पे एक बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट है वो सामने आया केशवानंद भारती केस में कि भाई साहब बिल्कुल सही है, आप आर्टिकल 368 के तहत संविधान में अमेंडमेंट कर सकते हो और उसके तहत आप फंडामेंटल राइट को भी अमेंडमेंट है वो कर सकते हो। लेकिन और लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि संविधान की जो बेसिक स्ट्रक्चर है ना वो चेंज नहीं होने चाहिए, बस ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि जो संविधान का एक तरीके से हम बात करें जो कंकाल तंत्र है ना उसमें आप कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते, बाकी आप जो प्लास्टिक सर्जरी है वो कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों में ये चीज़ ध्यान रखनी है। गोलकनाथ में तो क्लियरली मना कर दिया कि आप आर्टिकल तीन सौ अड़सठ की हेल्प से कोई भी अमेंडमेंट फंडामेंटल राइट में कर ही नहीं सकते हो, ठीक है, ये बात यहाँ पे की गई थी। और इसके बाद में और एक चीज़ और है, जो गोलकनाथ केस था ना, ये इसमें केवल केवल फंडामेंटल राइट को लेके ही केस किया गया था। मतलब जो ये बात कही थी ना कि आर्टिकल तीन सौ अड़सठ की हेल्प से आप संविधान के जो फंडामेंटल राइट है इनको अमेंडमेंट नहीं कर सकते हैं, बाकी को लेके नहीं की गई थी। देखो बाकी तो आपको पता है संविधान में आप आर्टिकल 368 की हेल्प से अमेंडमेंट कर ही सकते हो, जबकि केशवानंद भारती में सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर बोल दिया कि भाई साहब आप पूरे संविधान में आप अमेंडमेंट कर सकते हो, नो डाउट, बस आप पूरे संविधान की बेसिक स्ट्रक्चर है इसके साथ छेड़खानी नहीं कर सकते हो। मतलब इसमें फंडामेंटल राइट भी आ गई और बाकी सारी बातें क्लियर कर दी गई थी। तो ये था केशवानंद भारती केस 1973। बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट है गाइज, प्लीज इसको आप अच्छे से माइंड में सेट है वो कर लेना। अब हम और आगे देखते हैं, आगे और क्या क्या हमारे जो मेन पॉइंट है, एक सेकेंड। हाँ, इसमें एक ये चीज़ आ गई आपको ध्यान आ रही होगी कि भाई ये बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब क्या हुआ। बेसिक स्ट्रक्चर का जैसा मैंने आपको बताया कि संविधान का जो मेन ढांचा है ना, कंकाल तंत्र है, इसमें आप छेड़खानी नहीं कर सकते हो। अब देखो एक बात यहाँ पे ये भी थोड़ी कंट्रोवर्सी बाद में क्रिएट हो गई कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने या जुडिशरी ने बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन नहीं किया है और ये नहीं बताया कि कौन सी चीज़ें बेसिक स्ट्रक्चर में आती हैं। तो जैसे मैं आपको एक दो चीज़ें एग्जाम्पल बता देता हूँ, तब आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा। जैसे आपको पता है कि जुडिशरी है ना, वो कोई भी डिसीजन दे देती है तो उसका पुनर्विलोकन या पुनर्निरीक्षण करती है। जैसे कि उसने कोई स्टेटमेंट दे दिया अपना, या कोई भी आप बोल सकते हो कि एक तरीके का वर्डिक्ट दिया है, बट बाद में उसको सुप्रीम कोर्ट है वो चेंज भी कर सकता है कि नहीं भाई ये गलत था, आगे से ऐसा होगा। मतलब कहीं ना कहीं जुडिशरी है वो वापस से रिव्यू कर सकती है उस चीज़ को, बट ये चीज़ भी एक बेसिक स्ट्रक्चर ही है, ये आपको ध्यान में रखना है। मतलब जो न्यायिक पुनर्विलोकन है या हम बात करें पुनर्निरीक्षण की जो पावर है ना, ये भी एक बेसिक स्ट्रक्चर का ही पार्ट है। तो इस तरीके की चीज़ें, जैसे कि हम बात करें, आपको बताएं कमिन एक सेकेंड, हाँ, धर्मनिरपेक्ष है, भारत एक सेकुलर कंट्री है, तो ये चीज़ें क्या हैं, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर का ये एक पार्ट है। ऐसी चीज़ें हैं वो बेसिक स्ट्रक्चर में कहलाती हैं। अब देखो थोड़ा सा हम ये देखते हैं कि जो फंडामेंटल राइट है और फिर आगे भी हम डिस्कस करेंगे डीपीएसपी, नीति निर्देशक तत्व है, उनमें थोड़ा डिफरेंस क्या है। एक बार हम थोड़ा मोटा मोटा इनको कवर कर लेना तो सारा मामला समझ में आ जाएगा। तो इधर तो हम करते हैं फंडामेंटल राइट और इधर हम कर लेते हैं नीति निर्देशक तत्व है, या फिर सॉरी या फिर हम करते हैं डीपीएसपी, कुछ भी। फंडामेंटल राइट आपको पता है भाग तीन में आते हैं, ये आते हैं भाग चार में। ये तो हो गई मोटी मोटी बात। अब देखो जो फंडामेंटल राइट है ना, इनका सीन ऐसा है कि इनको लेके आप मतलब एक तरीके से कंट्रोवर्सी सी है कि वाद कर सकते हो, मतलब इनके अगेंस्ट आप कोर्ट में जा सकते हो, कोर्ट अपना कुछ स्टेटमेंट दे सकती है, पर या हम बात करें कि जो सरकार है वो अपना स्टैंड भी रख सकती है, मतलब इन पे आप वाद विवाद कर सकते हो, ठीक है। बट नीति निर्देशक तत्वों में वाद विवाद का कोई सीन ही नहीं है, मतलब आप इनको लेके कोई बहस नहीं कर सकते, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इसके साथ जो फंडामेंटल राइट है ना, वो हमें स्टेट के अगेंस्ट है, मतलब स्टेट की जो पावर है ना उसके ऊपर लिमिट लगाते हैं, जबकि जो नीति निर्देशक तत्व है ना वो स्टेट को पावर देते हैं कि भाई साहब आप ये काम है वो कर सकते हो। जैसे अभी देखो हम डिस्कस करेंगे कि डीपीएसपी कौन कौन सी है। इसके बाद में हम बात करें जो फंडामेंटल राइट है ना, इनमें देखो अपवाद बहुत सारे हैं, हर में अपवाद मिलेगा आपको कि ये है समता के अधिकार में भी छूट दी गई है, रिजर्वेशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब इनमें अपवाद है, एक्सेप्शन है, वो भरे पड़े हैं। जबकि नीति निर्देशक तत्वों में कोई अपवाद वगैरह सीन नहीं है, मतलब यहाँ पे जो है वो क्लियर है। इसके बाद में बात यह है कि जो फंडामेंटल राइट है वो तो आपको पता है कि हमें मतलब जब से संविधान लागू हुआ है तभी से ऑटोमेटिकली अप्लीकेबल हो गए हैं। जबकि नीति निर्देशक तत्व है ना, इनके लिए पार्लियामेंट को कानून बनाना पड़ता है और कानून बनाने के बाद ही ये लागू है वो होते हैं। और जो फंडामेंटल राइट है वो एक इंडिविजुअल पर्सन या हर आदमी के लिए अवेलेबल है। जबकि हम बात करें नीति निर्देशक तत्व हैं वो एक पूरे सोसाइटी, हम बात करें पूरे देश के लिए हैं। ये चीज़ें इनमें बेसिक डिफरेंस है वो हमने यहाँ पे कवर है वो कर लिया है। अब देखो हम नीति निर्देशक तत्व हैं उनको कवर कर लेते हैं थोड़ा सा, ताकि हमारा काम आसान हो जाए। तो हम खाली पेज लेते के बाद आपको पता है कि डीपीएसपी है वो भाग चार में, पहली बात तो ये होगी, ठीक है। और राज्य के मतलब स्टेट के, स्टेट को ये पावर देते हैं, जबकि जो फंडामेंटल राइट थे वो स्टेट के अगेंस्ट थे। तो आर्टिकल हम चलते हैं थर्टी एट पे। आर्टिकल थर्टी एट है ना, थर्टी एट में जो पहला पार्ट है वो ये कहता है कि भाई राज्य या स्टेट है ना वो सोशल वेलफेयर का काम करेगा, मतलब राज्य का काम क्या है, कल्याण करना, लोगों का भलाई करना, ये काम है राज्य का। इसके बाद में आता है थर्टी एट बी। अब देखो थर्टी एट बी और थर्टी नाइन बी और थर्टी नाइन सी, ये तीनों एक जैसे ही हैं, मतलब तीनों को साथ मिला के काउंट वो डिस्कस है वो किया जाता है। थर्टी एट बी और थर्टी नाइन बी और थर्टी नाइन सी है, ये ये कहते हैं एक्चुअली कि भाई साहब राज्य है ना वो एक समाजवादी या एक सोशल स्टेट होगा। मतलब राज्य का काम क्या है, समाजवादी फॉर्मेट है कि भाई राज्य को ऐसे जैसे कि सोशल वेलफेयर वाले काम की बात आपको बताऊं कि मेडिकल मेडिकल हेल्थ सपोर्ट हो गया, या फिर स्टेट की जिम्मेदारी है कि लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करवाए, तो इस तरीके की जो सारी चीज़ें हैं, लोगों को घर प्रोवाइड करवाया जाए, तो ये सोशल वेलफेयर वाले जो सारे काम हैं वो इसके तहत होते हैं। और हमने देखो डिस्कस भी किया था कि आर्टिकल 39 बी और 39 सी हैं वो अगर एक्चुअली अगर उनको लेके कोई भी कानून बनाती है और अगर किसी भी पर्सन का फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है तो वो वॉयलेशन नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सामाजिक फॉर्मेट है, हम बात करें कि समाज की भलाई के लिए काम किया जा रहा है, उसमें इंडिविजुअल का बेनिफिट नहीं देखा जा सकता। तो ये चीज़ें हमने पहले कवर है वो की थी। इसके बाद में आता है आर्टिकल 40। आर्टिकल 40 ये कहता है कि जो ग्राम पंचायत है ना, इनके गठन को लेके है। और ये आपको मैं बता दूं, ग्राम पंचायत तो आपको बताइए खैर आगे इनको हम कवर तो करेंगे करेंगे। तो ग्राम पंचायत को गठन को लेके हैं और इसको लेके 73 जो अमेंडमेंट था ना, तब इसको ग्राम पंचायत वाले कॉन्सेप्ट को अप्लाई किया गया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1992 में, याद रखो, बहुत इंपॉर्टेंट है। पंचायती राज, पंचायती राज व्यवस्था कहाँ से लागू हुई थी? राजस्थान के कहाँ से, कौन सा जिला था? नागौर डिस्ट्रिक्ट से। राजस्थान में एक नागौर डिस्ट्रिक्ट है जिसका बेसिकली वहाँ पे मार्बल वगैरह काफ़ी होता है, तो उस डिस्ट्रिक्ट से पंचायती राज की जो त्रिस्तरीय व्यवस्था थी वो स्टार्ट है वो हुई थी। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अब देखो आपको चीज़ क्लियर हो गई होगी कि पहले गवर्नमेंट ने क्या किया, मतलब जो आर्टिकल 40 था ग्राम पंचायत वाला, इसके लेके कानून बनाया। कौन सा? ग्राम पंचायत एक्ट बनाया गया था और इस एक्ट के तहत इसको अप्लीकेबल किया गया था। मतलब डीपीएसपी है वो डायरेक्टली एप्लीकेबल नहीं है, इसके लिए स्टेट को कानून बनाना पड़ता है और फिर ये एप्लीकेबल होते हैं। और वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपने देख लिया। आर्टिकल 41 का क्या सीन है? आर्टिकल 41 ये कह रहे हैं, आपको सारे एग्जाम्पल बताता हूँ। सबसे पहले आर्टिकल 41 का बेस्ट एग्जाम्पल है मनरेगा, कि भाई स्टेट की जिम्मेदारी है कि लोगों को रोजगार वगैरह कुछ ना कुछ देना होगा, यानी कि बेरोजगार हो गए, बूढ़े बीमार हो गई, उनकी हेल्प है वो की जाएगी। और इसी के तहत मनरेगा एक्ट बनाया गया था 2005 में, और आपको पता है इसके तहत हर लोगों को 100 दिन की गारंटी, रोजगार गारंटी है एक साल में वो दी जाती है। तो इसके लिए आपको देख लिया ना कि गवर्नमेंट ने पहले एक्ट बनाया है और फिर इसको एप्लीकेबल किया है। ये हो गया आर्टिकल 41। अब हम चलते हैं आर्टिकल 42। आर्टिकल 42 ये कहता है कि जो रूरल समाज है, रूरल जो सोसाइटी है, हम बात करें गांव वाला एरिया है, सीधी सी बात कहूँ तो आपको, तो गांव के एरिया में जो कमज़ोर वर्ग हैं, मतलब जो काफ़ी पिछड़े नीचे दबे हुए रह गए हैं, या फिर हम बात करें जो फीमेल हैं, मतलब माता पिता, मम्मी आप बोल सकते हो एक तरीके से कि जो माताएं हैं उनके पोषण के लिए हेल्प, जैसे कि आंगनबाड़ी वगैरह है, वो आर्टिकल 42 के तहत आप इसको समझ सकते हो।
खाली पेपर लेते हैं। हम्म। इसके बाद में आता है आर्टिकल अपना 42 हो गया था ना 43 आता है। हाँ, आर्टिकल 43 ये कहता है कि जो ग्रामीण एरिया में या फिर हम बात करें रूरल एरिया में जो छोटे मोटे उद्योग हैं इनको प्रमोट करना, ताकि जैसे कि जो हथकरघा हो गया, मतलब जो हैंडीक्राफ्ट आइटम के हो गए, जो लोकल एरिया की जो ट्रेडिशनल आइटम्स होते हैं, जैसे कि किसी एरिया में बांस की टोकरी है या फिर वहाँ पे स्वेटर ऊन वगैरह कुछ भी प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं, उन चीज़ों को प्रमोट किया जाए, यानी कि रूरल एरिया में रोजगार के साधन है उनको बढ़ाना। इसके बाद में आता है आर्टिकल फोर्टी होना होगा अपना फोर्टी थ्री हो गया ना, तो अब हम चलते हैं आगे, एक सेकेंड। हाँ, आर्टिकल 44 है, आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट, आपको ध्यान होगा, खैर फिर न्यूज़ में रहता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, अब आपको ध्यान आ गया होगा, जिसको लेके काफ़ी मतलब बवाल भी मचा था। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब क्या है आपको शॉर्ट में बताता हूँ। देखो, यूनिफॉर्म सिविल कोड का सीधा सा मतलब ये है कि सभी धर्म के लोग हैं, चाहे जो भी हो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी हो, इंडिया में सभी धर्मों के सब जो लोग हैं उनके लिए रूल सेम होने चाहिए, उसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं हो चाहिए, होनी चाहिए, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए कि इसके लिए अलग कानून हो, इसके लिए अलग कानून हो। सब लोग हैं कानून के सामने इक्वल हैं, तो उनके लिए सेम कानून होना चाहिए, उसमें कोई भेदभाव का सीन होना ही नहीं चाहिए था। और उसको लेके भी आपको पता है यूनिफॉर्म सिविल कोड को गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करने के लिए कानून है वो बना भी रही है। फिर आता है अपना आर्टिकल 45। आर्टिकल 45 क्या कहता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 45 ये कह रहे हैं कि 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं ना, इनको फ्री में एजुकेशन देनी है। और आप सोचिए कि इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया था, इसके लिए गवर्नमेंट ने एक्ट बनाया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट है वो, वो है छियासी व एटी सिक्स अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन का, जो हुआ था 2002 में। और इसमें क्या किया था गवर्नमेंट ने, इसको फंडामेंटल राइट बना दिया था कि भाई साहब 6 से 14 साल तक के बच्चे को फ्री में एजुकेशन दी जाएगी। और ये कौन से आर्टिकल में इंक्लूड कर दिया गया बाद में इसको, आर्टिकल 21 ए। ये आपको ध्यान रखना है कि पहले ये डीपीएसपी में था और उसके बाद में इसके लिए गवर्नमेंट ने कानून बनाया और फिर इसको फंडामेंटल राइट है वो बना दिया गया। और जो राइट टू प्राइवेसी है वो भी आर्टिकल 21 में ही आता है, ये आपको पता होना चाहिए। बेसिक चीज़ें देखो, ये तो आपको ध्यान रखनी है करंट अफेयर्स रिलेटेड। फिर आता है आर्टिकल 46। आर्टिकल 46 ये कहता है कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, एस सी एस टी हो गई या फिर और भी जो ओबीसी पिछड़ा वर्ग है, इसमें जो बच्चे हैं उनको स्कॉलरशिप की व्यवस्था की जाए और इसी के तहत गवर्नमेंट स्कॉलरशिप है वो प्रोवाइड करवाती है। इसके बाद में आता है आर्टिकल 47। आर्टिकल 47 ये कह रहा है कि भाई जो शराब वगैरह हो गई या फिर और भी जो इस तरीके के नशीले पदार्थ हो गए ना, इनको लेके स्टेट मतलब इनको रोकने के लिए स्टेट कानून बना सकता है। जैसे कि बिहार में शराब बैन है तो वो आज को लेके क्या हुआ, बिहार गवर्नमेंट ने जो आर्टिकल 47 है इसी के तहत कानून बनाया वहाँ की गवर्नमेंट ने और फिर वहाँ पे शराब बैन कर दी गई थी। इसी तरीके से गुजरात में और भी स्टेट में शराब बैन है वो की गई है, तो वो यहाँ पे है की है।
अब आता है आर्टिकल 48। आर्टिकल 48 का क्या सीन है? आर्टिकल 48 ये कहता है कि जैसे गाय हुई या फिर जो बछड़े हुए, मतलब गाय के जो बच्चे हो गए वो हो गए, या फिर जो दूध वाले पशु हो गए जो दूध देते हैं, दुधारू पशु जिन्हें हम बोलते हैं, या फिर जो बोझा ढोने लायक पशु होते हैं जैसे कि बैल हुआ, ऊँट वगैरह हुआ, इन पशुओं का आप वध नहीं कर सकते, मतलब इनको मार, इनको आप मार नहीं सकते। क्यों? क्यों? क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के लिए, इसलिए आप इनको मार नहीं कर सकते, इनका मांस वगैरह के लिए इनका मतलब आप यूज़ है वो नहीं कर सकते हो। और इसी के तहत ही आपको पता है गाय के मांस को लेकर काफ़ी बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी है, वो छिड़ी भी थी, तो वो आर्टिकल 49 में ही आता है। अब आता है आर्टिकल 49, सॉरी 48 था तो 49 में क्या होता है कि जो भी हमारे नेशनल मोन्यूमेंट्स वगैरह हैं, जो भी स्मारक हैं, बात नेशनल मोन्यूमेंट की नहीं है, चाहे कोई से भी मोन्यूमेंट हो, उनको हमें कंजर्व करके रखना है, उनको आप, आप तोड़ फोड़ नहीं सकते। फिर आता है आर्टिकल 50। आर्टिकल 50 ये कहता है कि जो जुडिशरी है ना वो अलग है, और जो हम बात करें हमारी कार्यपालिका वही एग्जीक्यूटिव बॉडी हो गई है, उसका काम अलग है। मतलब जुडिशरी का काम अलग है, न्यायपालिका और कार्यपालिका है उसका काम अलग है, दोनों को आपस में एक दूसरे का इंटरफेरेंस करने की कोई जरूरत नहीं है। इसके बाद में आता है आर्टिकल 51। आर्टिकल 51 क्या कहता है? आर्टिकल 51 ये कहता है कि भारत है वो दूसरे देश के लोगों के साथ मतलब बहुत ही अच्छे रिलेशन बना के रखे, शांतिपूर्वक तरीके से रहे, और अगर कुछ भी विवाद होता है तो आपस में बातचीत करके मामला सोल्व है वो कर ले। तो ये थे देखो हमारे डीपीएसपी पूरे जिनको हमने कवर कर लिया। अब दो चार हमारे रह गए थे जिनको एक्चुअली मैंने आपको बताया नहीं, वो कौन कौन से हैं वो आप अलग से याद रखना, क्योंकि वो यूपीएससी ने कई बार पूछे हैं। जैसे आपको बता दूं एक तो <clears throat> thirty nine A, thirty nine A ये है मुफ्त में जो कानूनी सहायता है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। और इसी के तहत आपको बता दूं जो नालसा, नालसा की स्थापना, नालसा किस लिए बनाया गया था कि फ्री में जो लीगल एडवाइजरी हेल्प है, सपोर्ट है वो किया जाएगा। और काफ़ी सारी इसके तहत आपको पता है लोक अदालतें भी व्यवस्था की गई थी। मतलब सीधी सी बात यह है अगर आपको कोई भी कानूनी सहायता चाहिए और तो वो फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी, और इसी के वो आर्टिकल 39 ए में कहा गया है। और इसी के तहत गवर्नमेंट ने नालसा की स्थापना की थी, जिसके बारे में हमने शायद हमने डिस्कस भी काफ़ी बार किया हो। इसके बाद में एक है 43 ए। 43 ए ये कहता है कि जो इंडस्ट्री वगैरह होती है ना, वहाँ पे जो काम करते हैं, जो एम्प्लॉय होते हैं, उनके लिए जो मतलब कुछ राइट्स हैं उनको एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, या एक्स्ट्रा का मतलब नहीं, एक तरीके से यहाँ पे मतलब उनको छूट है वो दी जाएगी, उनके लिए जो एम्प्लॉयमेंट स्टॉक ऑप्शंस होते हैं वो उनको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। इसके बाद में एक था 48 ए। 48 ए देखो ये इसलिए बता रहा हूँ वैसे आपको क्योंकि ये अभी सारे न्यूज़ में थे। 39 ए न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि नालसा जो लोक अदालतें हैं या फिर जो नालसा की स्थापना की गई थी वो इसके तहत की गई थी। 43 ए है, अभी काफ़ी बवाल उठा था जो एम्प्लॉय होते हैं श्रमिक इंडस्ट्रीज वगैरह में, उनको राइट्स वगैरह को लेके। आर्टिकल 48 ए न्यूज़ में भी इसलिए था क्योंकि तमिलनाडु में आपको पता है जल्लीकट्टू का काफ़ी इशू रहा था कि, और इसके अलावा भी यूपी में भी रहा था, अदर स्टेट में भी।
फोर्टी एट ए ये कहता है कि आपको इन्वायरमेंट को कंजर्व करके रखना है। अब देखो बात रही इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण। पर्यावरण क्या है? पर्यावरण का मतलब क्या हो गया? जीव जंतु जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें पर्यावरण में काउंट हो जाएंगी। चाहे आप वन फॉरेस्ट ले लो, आप झील मान लो, या फिर आप जो वन्य जीव मान लो, या फिर आप इंसान को ही मान लो, या फिर जो घर वाले पालतू पशु हैं, हर चीज़ इन्वायरमेंट में काउंट हो जाती है। मतलब इन्वायरमेंट को हमें प्रिजर्व या कंजर्व करके रखना है, वो आर्टिकल 48 ए हमें कहता है, तो वो यहाँ पे इंक्लूड हो जाता है। तो ये देखो जो सारे हमने डीपीएसपी थे उनको कवर कर लिया है। अब कल हम, आज की वीडियो वैसे शायद काफ़ी लंबी होगी, हाँ लगभग 22-23 मिनट की होगी। कल हम क्या डिस्कस करने वाले हैं वो आपको बता देता हूँ। कल देखो हम डिस्कस करेंगे FUNDAMENTAL DUTIES। क्यों? बात ऐसी है, देखो फंडामेंटल राइट है वो हमें स्टेट के अगेंस्ट दिए गए हैं कि भाई स्टेट आपके ऊपर मनमर्जी नहीं करेगा तो ठीक है आपको राइट दे दिए। इसके बाद में स्टेट को और चीज़ दे दी कि भाई साहब आप कानून बनाओ और लोगों का भला करो, वो होगी डीपीएसपी में। अब बात ऐसी है कि भाई साहब सारा काम स्टेट ही थोड़ी करेगा, हमारी भी तो कुछ जिम्मेदारी है ना जनता की भी, मतलब देश के लोगों की भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है ना कि वो देश के लिए कुछ करें, और वो काम होता है FUNDAMENTAL DUTIES में। ये देखो संविधान में स्टार्टिंग में नहीं थी, इनको बाद में ऐड किया गया था। कौन सा? बयालीसवां जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 1976 में, उसमें FUNDAMENTAL DUTIES को इंक्लूड किया गया था। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखने की इनमें क्या-क्या सारा सीन था वो हम देख लेंगे। कि ज़्यादा बड़े नहीं है वैसे तो, आप चाहो तो भी डिस्कस कर लेते हैं, कर ही लेते हैं। खैर चलो जल्दी से ही। क्या है इसमें FUNDAMENTAL DUTIES में? FUNDAMENTAL DUTIES कौन से आर्टिकल में आती हैं? 51 ए में आती हैं। 51 तो हमने डिस्कस कर लिया था, 51 ए ठीक है। FUNDAMENTAL DUTIES जैसे इस तरीके की हैं कि भाई हमें हमारे भी कुछ मौलिक कर्तव्य हैं जो ऐड किए गए हैं, और ये बेसिकली आपको ध्यान रखना कहाँ से अडोप्ट किए गए हैं, रूस, सोवियत रूस, यानी कि जो रसिया आप बोल सकते हो आज के टाइम पे, वहाँ से इंडिया ने अडोप्ट है वो की है। और इसके लिए जो कमेटी थी उसका नाम था स्वर्ण सिंह कमेटी, ये बनाई गई थी वैसे 1975 में। इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी और उसके बाद में इनको जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1976 में, उसके तहत इनको संविधान में ऐड कर दिया गया था। जैसे इसमें यह कहा गया है कि भाई हमें आपसी भाईचारे को प्रमोट करना है, हमें आपस में कल्चर को एक साथ मिल के आगे लेके जाना है, हमें पर्यावरण को कंजर्व करना है, और हमारा जो काम करने का तरीका है वो मतलब साइंटिफिकली होना चाहिए। हमें कोई ऐसी रूढ़ी जो तरीके होते हैं पुराने, ऐसा तरीका जिससे कहीं ना कहीं समाज का पतन हो रहा हो, उन चीज़ों को छोड़ना है। हमें देश के जो स्मारक मोन्यूमेंट्स हो गए, इनके अलावा जो और भी ऐसी चीज़ें हैं उनको हमको सबको प्रिजर्व करना है। मतलब हमारे जो, हमारी भी कुछ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनकी हमें आदर करनी है। जैसे कि भारत का जो तिरंगा झंडा है इसका हमें सम्मान करना है, भारत के झंडे की हमें कदर करनी है। तो वो सारी चीज़ें हमारी FUNDAMENTAL DUTIES में आती हैं और वो आर्टिकल 51 ए के तहत इंक्लूड हैं, वो की गई हैं। तो ये चीज़ें देखो आपको ध्यान में रखने की क्या क्या है इसमें FUNDAMENTAL DUTIES में।
बाकी हमने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं, तो कल हम आगे से और चीज़ें कवर डिस्कस करने वाले हैं। अब कल से हम जो यूनियन एग्जीक्यूटिव यानी कि जो केंद्रीय कार्यपालिका केंद्रीय कार्यपालिका है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब हम रियल पॉलिटी के अंदर घुसने वाले हैं और कल से हम राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री ये आगे आगे कंटिन्यू करेंगे। तो कल से लेक्चर और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। अगर आपको देखो यहाँ तक कोई भी डाउट होना तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए, बेझिझक, आपको कोई मतलब शर्माने की जरूरत नहीं है। आप कुछ भी डाउट हो किसी भी तरीके का, आप कमेंट बॉक्स में किसी भी पॉलिटी मतलब पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, उससे रिलेटेड आप कहीं भी पूछ सकते हो। और आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो ताकि मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन है वो मिल सके। तो आज के लेक्चर में इतना ही है। तो thank you, thank you very much for discussion.